दिवस हैं, पाड़े पांच बजे को राहुल जी चैत्य भूमी में होंगे, डॉक्टर अंबेड कर समारक में अंतिम समार होगा, पर इस बीच कल राज से कई संसनी खेज समाचार छपे हैं, जिस पर मेडिया में भी टिपड़नी हुई हैं, आज दोपेहर को कॉंग्रेस अध अधियक्ष ने एक प्रेस कांफरेंस किया है, पर ये इतने संसनी खेज हैं, कि राहुल जी का प्रेस कांफरेंस भी करना आज शाम को हम सोचे ये जरूरी था, तो मैं राहुल जी से गुजारिश करूंगा, वो इस बारे में कुछ बोले, उसके बार में आप सवार कर सकते ह नमस्तार, ऐसे हैं आप, ठीक हैं, कुछ साल पहले, नरेंद्र मोदी जी ने, ये हिंदुस्तान का जो, पुलिटिकल फाइनस का सिस्टम है, उसको साफ करने की बात की थे, और, एलेक्टोरल बॉन्ड का जो, कॉंसेप्ट है, वो नरेंद्र मोदी जी ने, डिविलप किया, और उसको इंप्लिमेंट किया, और कुछी दिन पहले, एलेक्टोरल बॉन्ड की सचाई, देश को दुखी है, बेसिकली, जो नरेंद्र मोदी जी ने, एलेक्टोरल बॉन्ड का कॉंसेप्ट रखा है, वो दुनिया का सबसे बड़ा एक्स्टोर्शन रखेट है, मैं फिर से कह देता हूँ, दुनिया का सबसे बड़ा नैशनल लेवल का एक्स्टोर्शन रखेट है, कंपनियों से हफ्ता लेने का तरीका है, कंपनियों से कॉंट्रैक्ट का शेर लेने का तरीका है, और शायद सबसे बड़ा, दुनिया में सबसे बड़ा ब्रश्टचार का स्कैम है, इसके सब आकड़े आपके सामने हैं, पूरी कंपनियों के लिस्ट अभी आई नहीं हैं, इसमें शेल कंपनीज हैं, इसमें CBI, ED से प्रेशर डालके पैसा लिया जा रहा है, डेट्स हैं, कंपनी पर केस लगता है, उसी के थोड़े दिन बाद, BJP को पैसा मिलता है, हजारों करोड रुपए का कॉंट्रैक्ट मिलता है, कॉंट्रैक्ट का एक कट, BJP को डाइरेक्ट मिलता है, तो ये प्रधनमंत्री का कॉंसेप्ट है, और दुन्या में सबसे बड़ा भरष्टचार का, करप्शन का, उधार हैं, अग्रेजी में बुनु हैं, या, some years back, Prime Minister came up with a concept, which he claimed was designed to clean Indian political finance. And at the heart of the concept was the idea of the electoral bond. The ability for corporates to give electoral bonds anonymously. now it turns out that this is a way of extorting money from India's largest corporates it is a way of stealing money from the biggest contracts in the country it is a way of intimidating corporates and making them, forcing them to give money to the BJP so it is the world's biggest corruption scam it is the world's biggest extortion racket and it is run by the Prime Minister of India I don't really expect the Indian media to pick up this in a large way because I know from past experience the type of things you focus on but this is huge theft taking place right in front of everybody's eyes and it has been orchestrated by the Indian Prime Minister now if you have any questions please yes yes I'll come to you Mr. Opposition has been remarking for this and now it is out and as we are seeing it is 50% like you know that opposition look the question is not whether it is 10% 20% 50% more the question is that none of the opposition parties have access to contracts at the national level none of the opposition parties are giving highway contracts or giving defense contracts to these people okay so none of the opposition parties are controlling the CPI none of the opposition parties are putting Pegasus on people's phones None of the opposition parties are controlling the income tax department. None of the opposition parties are controlling the extortion directorate. These are all controlled directly by the BJP and by the Prime Minister of India. And what we are seeing is criminal extortion from corporate India. Every single corporate knows this. आब आपकर्गइब से करती हुआ martीज से इन संवलाईनाar. एक टेहर ऑल प्षीर इन पिसले करा इन फिसले कार मुद्टे कर दिते हैं, है भी कि इस बाते हैं, भी कि बीकिलिए बाते हैंबे स्टीज़र आप जासे हैंबे कर और विश दिटा आपटूप। अग्यावे बाइब कि यंद और लेखा गिषान, अग्यां है? ये मेज़कर प्रश नुद्धिन बेस्ट प्रश जान अलप हेले क्षách रसी प्रुंचित कंचितव象 सब्सक्रादी त Dee मेरें प्रश कautres Wheel प्र मेपस्ट प्रचिट में कि tutto लुड़ करेंगे बडने मोट में अबस्ट करीजुप से प्सकेश आउने था ऐी निंदिकिसों ए रशेक्षा झाउम इंध करीज प्सकेशिए निपने अंध मेरे पिखने ऐसों एक्राफ तेह तो चान अबसे हमें खक्राफ एक्तर से इस प्रेम कोर्ट अग्स डिस इन ऐसंपोर नीर से स्प्रीम थ्याट नीर्म हुआ खर्ट पार्ड आए यह वह देग टी टानेख बदें आंगु टीज़िए एक तरी प्री इसमा गोस्ट आए अब कर चुनाओ की ओर श्रीड रीडिया टीवार रोग तेंडियारे नहीं ये देखी ये बहुत एहम मुद्दा तो है मगर इस स्केल का ब्रश्टाचार इस लेवल का ब्रश्टाचार कि आप देश की पूरे के पूरे इंफ्रस्ट्रक्चर को करप्शन करने में लगा दो CBI को ED को Income Tax Department को Investigative सारी कि सारी का रोल आप करप्शन बना दो और आइडिया किसका है आइडिया प्रधानमंत्री का है प्रधानमंत्री ये स्वयम कहा कि Electoral Bonds से Political Finance साफ होगा तो मतलब ये इससे बड़ा प्रश्टा चार तो ही नहीं सकता और ये गड़करी चीने नहीं कर आया है ये नरेंद्र मोदी जीने कर आया है चीदी से बात है से इसरे स्वाभ़ दाइडिया थार कि आइडिया रख रधानमंत्री नहीं कर देडिया नाय। कि यॉ प्रफजकर झालती प्रफटरादी प्रफटरादी प्रफटराश थे निन हुटाओ। का सब्सक्राओ था कि अधन अधन होग एधन, इसजिए निए वटार इपक्राइ्ड, इसका जिए टेंडेट, वीज़ जिता है एटाओंस प्रफटराद है। and there is no correlation between our contracts and between contracts and funding to us. Please take a good look at the dates of these things and you will see that there is a correlation between these things in the BJP. मेशाय होगा. और अगर कांगरेक्स आती है, तो सेयल्जी बाहर होगा है. दिखियाओ, आप इसको इसको डिस्ट चार्च करने की कोशिग मत कीजिए. ठीक है यह यात्रा के बारे में नहीं है, यह ब्रहस्त चार्चारं के बारे में है है. आप लोग लवे रहते हो ति डिस्ट्रैक करना है रियलिटी यह है कि सबसे बड़ा बहुत रचाचार हिंदूस्तान की हिस्ट्री में हिंदूस्तान के पुरे इंस्टिउशन को लेकर नरेंद्र मोदी ने किया है तो आप इसको डिस्ट्रैक करने की कोछ फिर्मत कीजिए करने का जिए अब जो किया उसका पैसा कहा से आ रहे है तो यह इंदुस्तान में स्टेट गवश्ट गवर्म गया रहे हैं पैसा कहा से आ रहा है और यह तो छोटा सा भाग दिखा ए तो इन्होंने पूरे, पूरे system को, extortion का system बना दिया है, political पूरे structure को इन्होंने capture कर दिया, CBI investigation नहीं करती है, ED investigation नहीं करती है, extortion करती है, किस के लिए इजेभी के लिए, कि यह जो पार्टी सो तोड़ा गया केमरा मत दीजिए काम करते रहते हैं उन्होंने उनको पैसा दिया यह भी सब जानते हैं पूरा महराश्या जानता है पैसा कहां से आया मैं आपको वतार हूं पैसा कहां से आया कि सबसे बड़े गॉल्ट्राइक्स हैं उसका हिस्सा लेकर बीजेजी ने सर्कार को रहा है तो नीट हुए यह फंदिश्ट हुए अजी आप एक्स्टॉर्शन के लिकर तो इस मुझे को लेकर आप प्रस्टाचार हुआ है अब आप ने जाएंगे कि आम रेस करेंगे अगर आपका भी काम बनता है ना कहां कर रहो आप तो आप तो आइसे बोड़ रही जासे हुआ है नीग आपका रोल है यह पूरा का पूरा जो हिंदुस्तान का इंस्टिटूशनल फ्रेमवर्क है इसको बीजे पी ने काप्चेर कर रखा है और पूरे सब सारे के सारे इंस्टिटूशन्स इसी काम में लगे हुए है यह यह एंटी नैशनल अक्तिवीटी हो रही है इस से बड़ी एंटी नैशनल अक्तिवीटी हो इन्ही Prof कि अ सकतीrender और अगर दुन्या में सबसे बड़ी लव्ल पर और हो रही है सबसे मतलब मैक्सम इंडैसे किया जा सकता है ऐसे किया जा रहा हैfer différents पैसे सवाल पूछ रहा है मैं आपको बतारा हूं किंग्रेस पार्टी कंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान की सरकार में चलाती है उस पे डिसकशण हो सकता है इंडिया गटबंदर में डिसकशण हो सकता है मगई प्वूइंट यह है कि CBI ED कि इन्कम टारिख्स डे पार्टमट का प्रेयोग किया जा रहा है कि कमपनी इसको एकूट इसका है अचा वो यह पूरा पूर धूत प्रगहनमंत्री ने क्रिएट किया है। इनका ब्रेंचाइल्ड हे। इन्न है कि बहुंट इन्द्स्तान के राजनेती की किसाफ कर देगा। अभी नव सब्सक्राइब शॉच्टी शॉच्टी। कि मैंने देखे पार्टी रसाच चोड़के नहीं गए हैं अचेवी आइस में उसकार कर तो थीज करकर वेड़ी कर उन पर घबाव डालके इनको पार्टी तोड़ा गया है इसको नहीं तोड़ा गया एक कंग्रेस का कोई नहीं की एक बिकुछ ताफ खड़ी हो यह वहाँ ठी हमारी पार्टी इंटक्ट है जरू अशुक चानल गया है निम्म तिहरा गया हुए हमारी पार्टी इनटक्ट है। शिफ सिन्ह को नकी को पैसे से तोला गया है। कैसे तोला गया है आज में आपको बटा रहा हूं। और चुनायों में यहां पें कॉंग्रेस पार्टी और हमारा जो गड़नन है रेकॉर्ड मत से जीतने वाला है यह तो हमारी सीसी है खारगे जी है वह ओडर देंगे मैं करूंगा जो भी उनकी राय है कॉंग्रेस पार्टी का सिपाई हुँ जो अडर मिलेगा करूंगा कूछ अधूर्पिस प्रेशिटर का इसनुक्त को प्रटन कर देख हो अगे जलकर ऐसा और ऑगा जा यह वह दिए हुए हूँ हो सकता है CBI य डी तेशी चीज नहीं है वो बीजिपियोंटर वोजरी है कि अटो बीजबिकर कंट्रोल में को हं विडिया के आन वे हिंडूस्तान में जो हूं रिचांड नहीं को आज इंस्टिटूशन हिंदुस्तान के नहीं है चाह वे सिब यह सब हों यह अब बीजय प्यार आरेस्ट के हत्यार है यह इसलिए यह यह हो रहा है यह पारा है अगर यह institutions अपना काम करते अगर CBI अपना काम करती एदी अपना काम करती तो यह नहीं होता तो उनको यह भी सोचना चाहिए जिए सब कर रहे हैं कि कि किसी ना किसी दिन BJP की सरकार बढ़ लेगी और फिर कारवाई होगी और ऐसी कारवाई होगी कि मैं गारंटी कर रहा हूँ यह फिर से कभी नहीं होगा तो उनको भी सोचना चाहिए थैंक यूँ